ओम शांति। मुरली का तारीख है पंद्रह तीन दो हजार इक्कीस। मीठे बच्चे, हर एक के पाप चूसने वाला फर्स्ट क्लास ब्लैंटिंग पेपर एक शिवबाबा है, उसको याद करो तो पाप खत्म हो। प्रश्न, आत्मा पर सबसे गहरे दाग कौन से है, उसको मिटाने लिए कौन सी मेहनत करो? उत्तर, आत्मा पर देह अभिमान के बहुत गहरे दाग पड़े हुए हैं। घड़ी घड़ी किसी देहधारी के नाम रूप में फंस पड़ती है। बाप को याद ना कर देहधारियों को याद करती रहती, एक दो की दिल को दुख देती है। इस दाग को मिटाने के लिए देही अभिमानी बनने की मेहनत करो। गीत मुकड़ा देख ले प्राणी। ओम शांति। मीठे मीठे सभी सेंटर के बच्चों ने गीत सुना। अब अपने को देख लो कि कितने पुण्य हैं और कितने पाप मिटे हैं। सारी दुनिया साधु संत आदि पुकारते हैं कि हे पतित पावन। एक ही पतित से पावन बनाने वाला बाप है, बाकी सब है पाप आत्माएं, बाकी सभी में है पाप। या तो तुम जानते हो कि आत्मा में ही पाप है, पुण्य भी आत्मा में है। आत्मा ही पावन, आत्मा ही पतित बनती है। यहाँ सब आत्माएं पतित है, पापों के दाग लगे हुए हैं, इसीलिए पापात्मा कहा जाता है। अब पाप निकले कैसे? अब पाप निकले कैसे? जब कोई चीज पर शाही या तेल गिर जाता है तो ब्लंटिंग पेपर रखते हैं, वहाँ सारा चूस लेता है। अब सभी मनुष्य याद करते हैं एक को, क्योंकि वही ब्लंटिंग पेपर है, पतित पावन है। सिवाय उस एक के और कोई ब्लंटिंग पेपर है नहीं। वहाँ तो जन्म जन्म गंगा स्नान करते और ही पतित हुए हैं। पतित को पावन करने वाला एक ही शिवबाबा ब्लंटिंग पेपर है। है भी छोटे ते छोटी एक बिंदी सबका पाप नष्ट करते हैं। किस युक्ति से? सिर्फ कहते हैं मुझ ब्लंटिंग पेपर को याद करो, मैं तो चैतन्य हूं ना, तुमको और कोई तकलीफ नहीं देता हूँ। तुम भी आत्मा बिंदी, बाप भी बिंदी है। कहते हैं सिर्फ मुझे याद करो तो तुम्हारे सब पाप मिट जाएंगे। अब हर एक अपनी दिल से पूछे कि याद से कितने पाप मिटे हैं और कितने हमने किए हैं, बाकी कितने पाप रहे हैं, या मालूम पड़े कैसे? दूसरों को भी रास्ता बताते रहो कि एक ब्लंटिंग पेपर को याद करो। सबको यह राय देना तो अच्छा है ना। यहाँ भी वंडर है, जिनको राय देते हैं वहाँ तो बाप को याद करने में लग जाते हैं और राय देने वाले खुद याद नहीं करते हैं, इसीलिए पाप कटते नहीं हैं। पतित पावन तो एक को ही कहा जाता है। अनेक पाप लगे हुए हैं। काम का पाप, देह अभिमान का तो पहले नंबर पाप है, जो सबसे खराब है।
अब बाप कहते हैं, देही अभिमानी बनो। जितना मामेकम याद करोगे तो जो तुम्हारे में काद पड़ी है वहां भस्म होगी। याद करना है, औरों को भी यहाँ रास्ता बताना है। जितना औरों को समझाएंगे तो तुम्हारा भी भला होगा। इस धंधे में ही लग जाओ। औरों को भी यहाँ समझाना है कि बाप को याद करो तो पुण्यात्मा बन जाएंगे। तुम्हारा काम है दूसरों को भी यहाँ बताना कि पतित पावन एक है। बल तुम ज्ञान नदियां अनेक हो, लेकिन तुम सबको कहते हो कि एक को याद करो, वहाँ एक ही पतित पावन है। उनकी बहुत महिमा है। ज्ञान का सागर भी वहाँ है। उस एक बाप को याद करना, देही अभिमानी हो रहना। या एक ही बात डिफिकल्ट है। बाप सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं कहते, बल्कि बाबा के ध्यान में तो सभी सेंटर्स के बच्चे हैं। बाप तो सब बच्चों को देखते हैं ना, जहां अच्छे सर्विसेबल बच्चे रहते हैं। शिव बाबा की फुलवाड़ी है ना, जो अच्छी फुलवाड़ी होगी उनको ही बाबा याद करेंगे। साहूकार आदमी को चार पांच बच्चे होंगे तो जो बड़ा बच्चा होगा उनको याद करेंगे। फूलों की वैरायटी होती है ना, तो बाबा भी अपने बड़े बगीचे को याद करते हैं। कोई को भी यहाँ रास्ता बताना सहज है, कोई को भी यहाँ रास्ता बताना सहज है। शिव बाबा को याद करो, वही पतित पावन है। खुद कहते हैं, मुझे याद करने से तुम्हारे पाप भस्म होंगे। कितना फर्स्ट क्लास ब्लंटिंग पेपर है सारी दुनिया के लिए, सभी उनको याद करते हैं। कोई को भी यहाँ रास्ता बताना सहज है। शिव बाबा को याद करो। बाबा ने युक्ति बताई है कि मुझे याद करने से तुम्हारे पर जो देह अभिमान के दाग है वहां मिट जाएंगे। मेहनत है देही अभिमानी बनने की। बाबा को कोई सच बताते नहीं है। कोई कोई चार्ट लिख बेचते हैं, फिर तक जाते हैं। बड़ी मंजिल है। माया नशा एकदम तोड़ डालती है तो फिर लिखना भी छोड़ देते हैं। आधा कल्प का देह अभिमान है, वहां छूटता नहीं है। बाप कहते हैं सिर्फ यही धंधा करते रहो, बाप को याद करो और दूसरों को कराओ। बस सबसे ऊंच धंधा है यहाँ। जो खुद याद नहीं करते वह यहाँ धंधा करेंगे ही नहीं। बाप की याद यहाँ है योग अग्नि, जिससे पाप भस्म होंगे। इसीलिए पूछा जाता है कहाँ तक पाप भस्म हुए हैं। जितना बाप को याद करेंगे उतना खुशी का पारा चढ़ा रहेगा।
दूसरे को भी उसकी सर्विस से जान सकते हैं, दूसरों को रास्ता बताते हैं, बाबा को याद करो। वह पतित पावन है। यहाँ या तो है पतित तमो प्रधान दुनिया, सभी आत्माएं और शरीर तमो प्रधान है। अभी वापस जाना है, वहाँ सभी आत्माएं पवित्र रहती हैं। जब पवित्र बने तब घर जाए, दूसरों को भी यही रास्ता दिखाना चाहिए. बाप युक्ति तो बहुत सहज बताते हैं, शिव बाबा को याद करो, यही ब्लंटिंग पेपर रखो तो सब पाप चूस जाएंगे, तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे. मूल बड़ी बात है पावन बनना. मनुष्य पतित बने हैं तब तो बुलाते हैं, हे पतित पावन आओ, आकर के सभी को पावन बनाए, साथ ले जाओ. लिखा हुआ भी है, सब आत्माओं को पावन बनाए ले जाते हैं, फिर कोई भी पतित आत्मा रहती नहीं है. यहाँ भी समझाया है, पहले पहले स्वर्गवासी ही आएंगे. बाप जो दवाई देते हैं यहाँ सबके लिए है, जो भी मिले उनको यही दवाई देनी है. तुम फादर पास जाना चाहते हो, परंतु आत्मा पतित है, इसीलिए जा नहीं सकती. पावन बनो तब जा सको. हे आत्माएं मुझे याद करो तो मैं ले जाऊंगा, फिर वहां से तुमको सुख में ले जाऊंगा. फिर जब पुरानी दुनिया होती है तब तुम दुख पाते हो. मैं किसी को दुख नहीं देता हूँ, हर एक अपने को देखे मैं याद करता हूँ. जितना याद करेंगे उतना खुशी का पारा चढ़ेगा. कितनी सहज दवाई है, और कोई साधु संत आदि इस दवाई को नहीं जानते हैं, कहाँ भी लिखा हुआ नहीं है. यह बिल्कुल नई बात है. पापों का खाता कोई शरीर में लगा हुआ नहीं है. इतनी छोटी आत्मा बिंदी में ही सारा पार्ट भरा हुआ है. आत्मा पतित होगी तो जीव पर भी असर पड़ेगा. आत्मा पावन बन जाती है, फिर शरीर भी पवित्र मिलता है. दुखी सुखी आत्मा बनती है. शरीर को चोट लगने से आत्मा को दुख फील होता है. कहा भी जाता है या दुखी आत्मा है या सुखी आत्मा है. इतनी छोटी सी आत्मा कितना पार्ट बजाती है, वंडर है ना. बाप है ही सुख देने वाला, इसीलिए उनको याद करते हैं. दुख देने वाला रावण है, सबसे पहले आता है देह अभिमान. अभी बाप समझाते हैं तुमको आत्म अभिमानी बनना है, इसमें बड़ी मेहनत है. बाबा जानते हैं सच्ची दिल से जिस युक्ति से याद करना चाहिए, कोई मुश्किल याद करता है. यहाँ रहते भी बहुत भूल जाते हैं. अगर देही अभिमानी होते तो कोई पाप नहीं करता. बाप का फरमान है, here no evil, बंदर के लिए तो नहीं है, या तो मनुष्य के लिए है. मनुष्य बंदर मिसाल है तो बंदर का चित्र बनाया है. बहुत है जो सारा दिन जरमुई जगमुई करते हैं, तो बाप को समझानी देनी होती है. सब सेंटर पर कोई ना कोई ऐसे रहते हैं जो एक दो को दुख ही देते रहते हैं.
कोई अच्छे भी है जो बाप की याद में रहते हैं, समझते हैं मनसा वाचा कर्मणा कोई को दुख नहीं देना है। वाचा भी कोई को दुख देंगे तो दुखी होकर मरेंगे। बाप कहते हैं तुम बच्चों को सबको सुख देना है, सबको कहना है कि देही अभिमानी बनो, बाप को याद करो और कोई पैसे के लेन देन की बात नहीं, सिर्फ लवली बाप को याद करो तो तुम्हारे विकर्म भस्म हो जाएंगे, तुम विश्व के मालिक बन जाएंगे। भगवान वाच मन मनाबो, एक बाप को और वर्षे को याद करो और कुछ भी आपस में ना बोलो, सिर्फ बाप को याद करो, दूसरे का कल्याण करो। तुम्हारी अवस्था ऐसी मीठी हो जो कोई भी आकर देखे बोले बाबा के बच्चे तो ब्लंटिंग पेपर से, अभी वह अवस्था नहीं है। बाबा से कोई पूछे तो ब्लंटिंग पेपर तो क्या, अभी कागज भी नहीं है। बाबा सभी सेंटर के बच्चों को समझाते हैं, बम्बई, कलकत्ता, दिल्ली सब जगह बच्चे तो है ना। रिपोर्ट आती है बाबा फलाने बहुत तंग करते हैं, पुण्यात्मा बनाने बदले और ही पापात्मा बना देते हैं। बाबा से कोई पूछे तो झट बता देंगे, शिव बाबा तो सब कुछ जानते हैं, उनके पास सारा हिसाब किताब है। या बाबा भी बता सकते हैं, शक्ल से ही सब मालूम पड़ जाता है। या बाबा की याद में मस्त है, इनका चेहरा ही खुशनुमा देवताओं जैसा है। आत्मा खुश होगी तो शरीर भी कुछ देखने में आएगा। शरीर को दुख होने से आत्मा को दुख फील होता है। एक बात सबको सुनाते रहो कि शिव बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप विनाश होंगे। उन्होंने लिख दिया है कृष्ण भगवान वाच। कृष्ण को तो ढेर याद करते हैं, परंतु पाप तो मिटते ही नहीं और ही पतित बन गए हैं। या पता ही नहीं है कि याद किसको करना है, परमात्मा का रूप क्या है। अगर सर्वव्यापी कहे तो भी जैसे आत्मा स्टार है वैसे परमात्मा भी स्टार है, क्योंकि आत्मा सो परमात्मा कह देते हैं। तो इस हिसाब से भी बिंदी टहरी छोटी सी बिंदी प्रवेश करती है। सब बिंदियों को कहते हैं बच्चों मामेकम याद करो। आर्गन्स द्वारा बोलते हैं, आर्गन्स बिगर तो आत्मा आवाज कर ना सके। तुम कह सकते हो आत्मा परमात्मा का रूप तो एक है ना। परमात्मा को बड़ा लिंग वहां कुछ कह ना सके। बाप कहते हैं मैं भी ऐसा बिंदु हूं, परंतु मैं पतित पावन हूं और तुम सबकी आत्माएं पतित है। कितनी सीधी बात है। अब देही अभिमानी बन मुझ बाप को याद करो, औरों को भी रास्ता बताओ। मैं अक्षर ही दो कहता हूँ, मन मनाबो। फिर थोड़ा डिटेल में बताता हूँ कि यहाँ टाल टालिया है। पहले सतो प्रधान, सतो रजो तमो में आते हैं।
पापात्मा बनने से कितने दाग लग जाते हैं। वहां दाग मिटे कैसे? वहां समझते हैं गंगा स्नान से पाप मिटेंगे, परंतु वहां तो शरीर का स्नान है। आत्मा बाप को याद करने से ही पावन बन सकती है। इसको याद की यात्रा कहा जाता है। कितनी सहज बातें हैं जो रोज रोज बाप समझाते रहते हैं। गीता में भी इस पर जोर है, मन मनाबो इस पर जोर है। वर्षा तो मिलेगा ही, सिर्फ मुझे याद करो तो पाप मिटे। बाप अविनाशी ब्लेंटिंग पेपर है ना। बाप कहते हैं मुझे याद करने से तुम पावन बन जाते हो। फिर रावण पतित बनाते हैं तो ऐसे बाप को याद करना चाहिए ना। ऐसा भी होता है जो याद नहीं करते उनका क्या हाल होगा। बाप समझाते हैं बच्चों और सब बातें छोड़ दो, सिर्फ एक बात की देही अभिमानी बनो, मामेकम याद करो बस। या तो जानते हो आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है, आत्मा ही सुख दुख भोगती है। कभी भी एक दो के दिल को नहीं दुखाना चाहिए, एक दो को सुख पहुंचाना चाहिए। तुम्हारा धंधा यही है, बहुत है जो एक दो को दुख देते रहते हैं, एक दो की देह में फंसे रहते हैं, सारा दिन एक दो को याद करते रहते हैं। माया भी तीखी है, बाबा नाम नहीं लेते हैं। इसीलिए बाबा कहते हैं बच्चे देही अभिमानी भव। ज्ञान तो बड़ा सहज है, याद ही मुश्किल है। वह नॉलेज तो फिर भी पंद्रह बीस वर्ष पढ़ते हैं, कितनी सब्जेक्ट होती हैं। यह नॉलेज तो बड़ी सहज है, ड्रामा को जानना एक कहानी है, मुरली चलाना बड़ी बात नहीं है। याद की ही बहुत मुश्किलात है। बाबा फिर कह देते हैं ड्रामा, फिर भी पुरुषार्थ करते रहो, बाप को याद करो तो योग अग्नि से तुम्हारे पाप भस्म होंगे। अच्छे अच्छे बच्चे इसमें फेल हो जाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार फर्स्ट पॉइंट, कभी भी किसी की दिल को दुखी नहीं करना है, सबको सुख पहुंचाना है, एक बाप की याद में रहना और सबको याद दिलाना है। सेकंड पॉइंट, पापों का दाग मिटाने के लिए देही अभिमानी बन अविनाशी ब्लंटिंग पेपर बाप को याद करना है। ऐसी मीठी अवस्था बनानी है जो सबका कल्याण होता रहे। वरदान, अपने सहयोग से निर्बल आत्माओं को वर्षे का अधिकारी बनाने वाले वरदानी मूरत भव। अब वरदानी मूरत द्वारा संकल्प शक्ति की सेवा कर निर्बल आत्माओं को बाप के समीप लाओ। मेजॉरिटी आत्माओं में शुभ इच्छा उत्पन्न हो रही है कि आध्यात्मिक शक्ति जो कुछ कर सकती है वह और कोई नहीं कर सकता, लेकिन आध्यात्मिकता की ओर चलने के लिए अपने को हिम्मतहीन समझते हैं, उन्हें अपनी शक्ति से हिम्मत की टांग दो, तब बाप के समीप चलकर आएंगे। अब वरदानी मूरत बन अपने सहयोग से उन्हें वर्षे के अधिकारी बनाओ। स्लोगन, अपने परिवर्तन द्वारा संपर्क, बोल और संबंध में सफलता प्राप्त करने वाले ही सफलता मूर्त है। अच्छा, ओम शांति।